स्वागत है आपका Nayi Dhara रेडियो की एक और पॉडकास्ट श्रृंखला में। यह श्रृंखला Nayi Dhara के संस्थापक श्री उदयराज सिंह जी के साहित्य को समर्पित है। इस पॉडकास्ट में आप सुनेंगे उदयराज जी द्वारा लिखी कहानियां, संस्मरण व लेख। सुनना ना भूलें Nayi Dhara रेडियो पर। Gondola Ki Nagri. मेरी गाड़ी जब रात में दस बजे वेनिस पहुंची तो कुलियों ने सवाल पूछना शुरू किया, गोंदोला पर ले चलें बाबू? गोंदोला, गोंदोला। एक अजीब नाम। फिर उनकी भाषा भी समझ नहीं पाता कि कुछ विशेष पूछताछ करूं। जहां संकेत ही भाषा का काम करता है, वहां कठिनाइयों का क्या कहना। पानी के लिए इशारा, खाने के लिए इशारा, कहीं जाने के लिए इशारा, पैसे देने और लेने के लिए भी इशारा ही इशारा। यूरोप पहुंचते ही हम भाषा भूलकर इशारेबाजी में माहिर हो गए। क्या जवाब दूं, किससे पूछूं? इसी पशोपेश में स्टेशन से बाहर आया तो देखा कि स्थानीय होटलों के प्रतिनिधि जहाजी वर्दी में एक कतार में खड़े यात्रियों से पूछताछ कर रहे हैं। मेरा कमरा होटल लॉन्ड्राज में पहले ही रिजर्व हो चुका था। उस होटल के प्रतिनिधि से मैंने बातचीत की और उसने अंग्रेजी में झट उत्तर दिया, गोंदोला हाजिर है, सामान इस पर रखवा देता हूँ, आप जल्द ही होटल पहुंच जाएंगे। और मेरा उत्तर सुनने के पहले ही उसने मेरा सामान प्लेटफॉर्म की सीढ़ियों को चूमती हुई एक चौड़ी नहर की लहरियों पर तैरती हुई कश्ती में रखवा दिया। इसे वेनिस के निवासी गोंदोला कहते हैं। यही उनके यातायात का मुख्य साधन है। वेनिस में ना कोई सड़क है ना कोई मोटर गाड़ी। सभी जगह पतली तथा चौड़ी नहरें हैं, जिनमें गोंदोला के जरिए लोग एक मोहल्ले से दूसरे मोहल्ले या कहीं-कहीं एक घर से दूसरे घर तक जाते हैं। सरकारी मोटर बोट तथा वाटर बस यहाँ की सबसे बड़ी नहर यानी ग्रैंड कनाल में चलती है। इक्का या मोटर की जगह यहाँ घरों के सामने गोंदोला बांध कर रखते हैं और जब जैसी ज़रूरत हुई उसी को खेते हुए किसी काम से चल देते हैं। निजी गोंदोला खूब सुंदर होता है। मखमली गद्दीदार सीट, मखमल की ही मसनद, कमानी पर खड़ी छतरी जिसमें लटकन झूलते रहते हैं और जहाजी वर्दी में सुसज्जित उसका मांझी।
वेनिस शहर का निर्माण लगभग एक सौ छोटे छोटे द्वीपों पर हुआ है, जो एक दूसरे से 400 पुलों द्वारा जुड़े हैं। इस शहर में डेढ़ सौ नहरें हैं, जिनकी गहराई करीब तीस फीट है। सारा शहर सात भागों में बटा है। सैन मार्को, जो शहर के बीच में है, कानारेगियो यानी स्टेशन का हिस्सा, केस्टेलो यहाँ आर्सनल है, डोरसो डुर्रो, सैन पोलो और सांता क्रेसो। सैन मार्को धनी मानी लोगों का मोहल्ला है और कानारेगियो तथा केस्टेलो गरीब लोगों का। इस शहर को घेरे मुरानो, बुरानो, ट्रेसिलो तथा लीडो नाम के चार बड़े द्वीप हैं। गोंदोला में बैठते ही मांझी ने पतवार चलाना शुरू किया और उसे किनारे की भीड़ भाड़ से हटाकर बीच में ले जाकर होटल की ओर बढ़ चला। अजीब रूमानी दृश्य है। दोनों ओर बिजली की रोशनी में जगमगाती हुई अट्टालिकाएँ हैं, जिनका प्रतिबिंब पानी पर हिलोरें ले रहा है और नहर के बीच में यात्रियों से भरी कश्तियाँ भागी चली जा रही हैं। बाईं ओर एक रेस्तरां मिलता है। नहर के किनारे बैठे लोग मदिरा पान कर रहे हैं। बगल में एक अलसाई आँखों वाली नवयौवना है। वायलिन का स्वर गूंज रहा है और वेटरों के हाथों से फिसलते हुए छुरी कांटे की आवाज़ भी सुनाई पड़ती है। गोंदोला आगे बढ़ा तो दर्शकों से लदी हुई एक वाटर बस बगल से गुजर गई और इसके हिलकोरों पर हमारा गोंदोला डगमगा उठा कि इसी बीच एक दूसरा गोंदोला हमारे गोंदोला से आ टकराया। हमारे मांझी की परेशानी और भी बढ़ी और दूसरे मांझी को खरी खरी सुनाता वह पतवार जोरों से चलाता आगे निकल भागा। किनारे पर खेलते हुए बच्चे इस तरह के अनेक दृश्यों को देखकर खिलखिला रहे हैं। ग्रैंड कनाल में कुछ ही दूर गए होंगे कि मांझी गोंदोला की बाईं ओर मुड़कर एक अंधेरी संकरी गली में घुस गया। ग्रैंड कनाल की जगमगाहट से हम दूर हो गए। अनजान जगह में इतनी रात गए अंधेरे अंधेरे पानी के रास्ते चलना कुछ डरावना भी मालूम होता था। किनारे पर टंगी बिजली की बत्तियाँ भुक भुक जल रही थीं। मगर किससे पूछताछ की जाए? नाविक तो भाषा समझता नहीं था। वह जन्नत में ले जाए या जहन्नुम में, बस उसी की राह चलना है।
फिर भक से रोशनी हुई और चारों ओर उजाला हुआ और देखा ऊपर पुल है, जहाँ से एक कैमरामैन ने हमारा झट फ़ोटो निकाल लिया। मैं अवाक था कि ऊपर से एक पुड़िया गिरी, जिसे खोलकर पढ़ा तो फोटोग्राफर का पता लिखा था और कल सुबह उसे अपने होटल में बुलाकर एक बार फ़ोटो देख लेने की प्रार्थना भी की गई थी। पुल पार किया तो कुछ और ही दिख पड़ा। कई एक gondola अंधेरे में तैरते चले जा रहे हैं। किसी पर बाजे बज रहे हैं तो किसी पर नवेलियों की हँसी सुनाई पड़ती है। एक gondola जो मंथर गति से हमारे साथ चल रहा है, उस पर युवक के स्नेहालिंगन में घिरी एक युवती मदहोश पड़ी है। युवक उसे चूम रहा है। वह सुषुप्त है, शून्य। फिर दाएँ देखिए तो यही दृश्य, आगे देखिए तो यही और पीछे भी देखिए तो यही। हम किसी डरावनी जगह में नहीं, परंतु वेनिस के प्रेमी प्रेमिकाओं के नैश विहार कक्ष में पहुँच गए हैं। अब जान पड़ा कि यहाँ की बत्तियाँ क्यों भुक भुक जलती हैं और हमारा रसिया मांझी वेनिस के नए अतिथि को आज इस राह क्यों लिए जा रहा है। वेनिस की ये पानी की संकरी गलियाँ रात्रि में नौका विहार का मुख्य केंद्र बन जाती हैं। उन गलियों में फ़ोटो लेने के लिए जाने कितनी बार जगमगाहट हुई और उस समय gondola में पड़ी हुई सुंदरियों ने अपनी अलसाई आँखों को उठाकर जाने कितनी बार इंडियाना के इस अजनबी को गौर से देखा होगा। उसकी पूरी कहानी सुना देना मेरे बूते की बात नहीं। बस समझ लीजिए कि इन आँखों ने उस रात को क्या क्या ना देखा, क्या क्या ना परखा। ग्रैंड कनाल में मैंने वेनिस को जगमगाते हुए घूंघट की ओट से देखा, परंतु इन संकरी गलियों में मैंने वेनिस के सौंदर्य को घूंघट हटाकर देखा। घंटे भर बाद गलियों को पार कर मैं खुले स्थान पर पहुँचा, जहाँ जलमार्ग बहुत फैल गया था और उसके तट पर होटल लॉन्ड्राज खड़ा था। यह जलमार्ग आगे चलकर छिछले समुद्र से मिल जाता है। उस तट से जिधर नज़र दौड़ाता हूँ, बिजली की बत्तियाँ या पानी ही पानी दिख पड़ता है। मेरा होटल सेन मार्को भाग में स्थित है। होटल में सामान रखकर मैं तट पर टहलने निकल पड़ा। मध्यरात्रि के समय भी तट पर काफ़ी चहल पहल थी। दो चार कदम जाते ही प्लाजा डूकल का विशाल भवन मिल गया।
प्लाजा डूकल वेनिस के जनतंत्र का प्रमुख स्थान था। यह गौथिक और वेनिशियन कला का सुंदर नमूना है। इस महल के अंदर बंदीगृह और सरकारी कचहरी थी। बगल में ब्रिज ऑफ साई है। अंदर की दीवारों पर सुंदर चित्रकारी हुई है। यहाँ एक लाइब्रेरी है, जहाँ मध्य युग तथा रेनेसां के समय की हस्तलिपियाँ सुरक्षित रखी हैं। आगे बढ़कर दाईं ओर मुड़ा तो यहाँ का प्रसिद्ध गिरजाघर बेसिलिका ऑफ सेंट मार्को दिखाई पड़ा। उसे आप वेनिशियन कला का संग्रहालय कहेंगे तो कोई अत्युक्ति नहीं होगी। इसकी दीवारों में, इसके गुंबजों में, इसकी मूर्तियों में तथा अंदर की रंगीन चित्रकारियों में हर युग, हर कला, हर प्रणाली तथा हर पीढ़ी की निशानियाँ अंकित हैं। इसका निर्माण सन 832 में हुआ था। इसके गुंबज नाना प्रकार के मोज़ेक तथा संगमरमर के मिश्रण से बने हैं। सोना सा चमकता हुआ इसका कलश बड़ा सुंदर दीख पड़ता है। इसके अंदर की मीनाकारी भी अति सराहनीय है। यहाँ लगभग 300 कीमती आभूषण तथा रेलिक्स रखे हैं, जिनका मूल्यांकन आज तक नहीं हो सका। इस गिरजाघर के सामने पियाजा ऑफ सेंट मार्को है। इटली में प्रवेश करते ही आप पियाजा नाम से झट परिचित हो जाएँगे। हर शहर में पियाजा, हर कोने में छोटा या बड़ा पियाजा। पियाजा यहाँ उस स्थान या स्क्वायर को कहेंगे जिसके चारों ओर गगनचुंबी अट्टालिकाएँ हों और बीच के खुले मैदान में फब्बारा हो या यूँ ही समतल भूमि जहाँ लोग टहलते या खेलते रहते हों। सैन मार्को भी एक विशाल पियाजा है। इसके तीन तरफ़ विशाल अट्टालिकाएँ हैं और सामने बेसिलिका गिरजाघर। बीच की समतल भूमि चिकने पत्थर की बनी हुई है, जिस पर दिन में कबूतर चरते रहते हैं और रात्रि में कुर्सियाँ लग जाती हैं और वहीं बैठकर लोग जश्न मनाते हैं। इस पियाजा का निर्माण सन 800 ईस्वी के आरंभ में हुआ और 1800 ईस्वी तक लगातार चलता रहा। हर शताब्दी ने इसे सजाया, संवारा और हर युग के शिल्पकारों ने इसके निर्माण में हाथ बटाया। Neo classic Renaissance, Roman Byzantine, Gothic तथा रोमानिक इत्यादि तरह तरह की शिल्पकला के प्रदर्शन इसमें मिलेंगे। परंतु इसकी खूबी तो यह है कि इतनी विषमता रहते हुए भी इन इमारतों की सजधज में एक समानता है। इसे जब आप गौर से देखेंगे, तब उसकी बारीकियाँ आपको झलकेंगी। नहीं तो आप समझ बैठेंगे कि यह एक ही युग तथा एक ही शिल्पी की उंगलियों की करामात है।
रात्रि में तो इसका सौंदर्य अद्वितीय हो जाता है। पियाजा सैन मार्को के विशाल प्रांगण में कुर्सियाँ लगा दी गई हैं। भिन्न भिन्न वाद्यों का स्वर गूंज रहा है और दर्शक मदिरा पान करने में तल्लीन है। इमारतों के बरामदे में दुकानें सजी हैं। तरह तरह के लोग उनका निरीक्षण कर रहे हैं। कुछ सिनेमा तथा वाद्यशालाओं में भी घुस रहे हैं और कुछ ऊपर दो मंजिले पर रेस्तरां में बैठे डिनर ले रहे हैं। बिजली की बत्तियाँ लड़ियों की तरह गुथ गई हैं और जान पड़ता है कि हर रात यहाँ दिवाली ही दिवाली रहती है। इस पियाजा का ऐतिहासिक महत्व भी कुछ कम नहीं। जिन महान घटनाओं ने सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में वेनिशियन प्रजातंत्र का भाग्य निर्माण किया, उनका सूत्रपात उसी विशाल पियाजा में हुआ और ऑस्ट्रियन तानाशाही को खत्म करने के लिए पहले पहल 1848 में क्रांति का श्री गणेश भी यहीं से हुआ। यहीं क्लॉक टावर तथा बेल टावर भी हैं, जो पियाजा सैन मार्को के प्रहरी सदृश खड़े हैं। वेनिस में शीशे की चीज़ें बहुत सुंदर बनती हैं। यह यहाँ की विशेषता है। रंग बिरंगी शीशे की चीज़ें यूरोप और अमेरिका के बाजारों में छा गई हैं। यह धंधा यहाँ के छोटे पैमाने वाले घरेलू धंधों में से एक है। इस कला को देखने हम मुरानो द्वीप गए। यहाँ घर घर में शीशे का काम होता है। यहाँ के लोग बालू से शीशे का ट्यूब तैयार करते हैं और उसमें रंग भरकर उसे सांचे में गलाकर एक से एक सुंदर प्यालियाँ, शरबत पीने के सेट, झाड़ फानूस, लटकन, फूलदान तथा खिलौने तैयार करते हैं। फिर उन शीशे की चीज़ों पर वेनिस की युवतियाँ अपनी कोमल उंगलियों का कमाल दिखाती हैं। मेरे देखते ही देखते एक युवती ने एक शीशे के पैमाने पर इतनी सुंदर चित्रकारी बना दी कि मैं तो दंग रह गया। एक घर में गया तो पता चला कि पैंतीस स्त्री पुरुष का यह एक ही परिवार घर के अंदर केवल शीशे की चीज़ें बनाकर अपना पालन पोषण करता है। उसके पास उस समय चार लाख का सामान मौजूद था। पूर्वी देशों में भी उसका व्यापार होता है और उनके कितने ग्राहक कलकत्ता और बंबई के हैं। मुरानो से मैं लीडो द्वीप गया, जहाँ संसार प्रसिद्ध समुद्र का तट है।
लीडो बीच की सुंदरता का क्या कहना। समुद्र के किनारे छोटे छोटे रंगीन केबिन बने हैं, जिन्हें लोग दिन भर का किराया देकर ले लेते हैं और वहीं सूट बूट उतार कर तैरने वाला कपड़ा पहनकर स्त्री और पुरुष एक साथ समुद्र में उतरकर लहर लेने लगते हैं। उनके बच्चे भी किनारे की लहरों से खेलने में जरा भी नहीं डरते। दो चार लहर लेकर कुछ लोग बालू की रेत पर रबर के गद्दे बिछाकर धूप में लेट रहते हैं और कुछ लोग भीगे ही कपड़े पहने किनारे के रेस्तरां में जाकर छतरी के नीचे बैठकर मदिरा पान करते हैं। यूरोप के अन्य क्रीड़ा स्थलों की तरह यहाँ भी स्त्री और पुरुष एक साथ खेलते, लेटते, तैरते तथा मदिरा पान करते। उन्हें पूरी स्वच्छंदता रहती है, मगर अश्लीलता का नाम नहीं। मैं भी रेस्तरां में बैठकर उनका खेल देख रहा था। सामने दूर, बहुत दूर, क्षितिज की रेखा तक समुद्र का नीला पानी अपनी छाती में रुपहली लहरों को समेटे फैल रहा है और किनारे बालू पर रंग बिरंगे कपड़े पहने अर्धनग्न स्त्री और पुरुष नाचते रहते, हँसते रहते। कोई बालू में घर बनाता तो कोई एक छोटी कश्ती में एक नवेलों को बिठाकर समुद्र की उत्ताल तरंगों की जरा भी परवाह ना कर लहरों में कूद पड़ता और देखते ही देखते अपनी प्रेयसी को अपने पुरुषार्थ का चमत्कार दिखाने दूर समुद्र में छिप जाता। बीच के अतिरिक्त यहाँ सुंदर नाट्यशालाएँ, सिनेमा, होटल तथा बाजार हैं। यहाँ प्लाजा सिनेमा में हर दो साल पर अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म समारोह मनाया जाता है। यहाँ के कैसीनो में इटली तथा अन्य देशों के अमीरों की दिलबस्तगी का पूरा सामान मिलता है। लीडो सुंदर है, सभी रंगीनियों से भरा हुआ तथा प्राकृतिक दृश्यों से संवारा भी। लीडो से लौटकर मैं वेनिस में हर दो साल के बाद होने वाली कला प्रदर्शनी को देखने गया। हिंदुस्तान को छोड़कर संसार के हर देश की चित्रकारी तथा मूर्तियों का प्रदर्शन हुआ था। पुराने चित्र तो बड़े सुंदर तथा स्वाभाविक दिख पड़े, मगर नवीन कला पद्धति हमें किस ओर ले जा रही है, इसका पता लगाना कोई आसान काम नहीं। आज के युग के पश्चिमीय कलाकार शायद शरीर का स्वाभाविक चित्र बनाने के बदले इस युग के मानव की विकृत दशा को चित्रित करने में ज़्यादा उत्साह दिखा रहे हैं।
मूर्ति कला के क्षेत्र में भी वे हाथ पैर का सच्चा रूप ना बनाकर किसी प्रतीक के सहारे उन्हें समझाने की कोशिश करते हैं। इस प्रदर्शनी में पूरे दो घंटे बिताकर मैं होटल चला आया और वहाँ कुछ देर विश्राम कर संध्या समय वाटर बस में बैठकर ग्रैंड कनाल के दृश्यों को देखने के लिए चल पड़ा। किनारे के स्टेशन पर टिकट लेकर मैं बस की ओर लपका। बस देखते ही देखते दर्शकों से भर गई। तिल रखने की भी जगह नहीं थी। जल्द ही वह किनारा छोड़कर बीच में चलने लगी और सैन मार्को का तट पार कर ग्रैंड कनाल में घुस गई। ग्रैंड कनाल के दोनों ओर गगनचुंबी अट्टालिकाएँ खड़ी हैं। बारहवीं शताब्दी के बाद पूर्वी देशों से व्यापार करने के लिए वेनिस इटली का मुख्य बंदरगाह हो गया। यहाँ के सौदागर पूर्वी देशों से खूब धन कमा कर लाते और उसी धन से ग्रैंड कनाल के किनारे एक से एक सुंदर महल बनाने के लिए उनमें होड़ सी लग जाती। कुछ साल बाद ग्रैंड कनाल प्रासादों से घिर गया और हर प्रासाद में वेनिशियन कला की प्रधानता रहती। सेन मार्को से ज्यों ही हम ग्रैंड कनाल में घुसते हैं, हमें पहले दिख पड़ता है लीविया का वह महल, जिसे 1720 ईस्वी में आंद्रेको मीनेली ने लीविया के एक धनाढ्य परिवार के लिए बनाया था। कुछ ही दूर जाने के बाद दुर्बी का महल मिलता है, जो तेरहवीं शताब्दी में बना था और उसमें आजकल सरकारी संग्रहालय है। फिर बाईं ओर चौदहवीं शताब्दी में बना हुआ कालेरगी का महल मिलेगा और दाईं ओर पेसारो का भव्य भवन, जिसमें आजकल अंतर्राष्ट्रीय कला की गैलरी है। इसके समीप ही कार्ड ओरो का सुंदर महल खड़ा है, जो पूर्वी तथा गौथिक कला का एक सम्मिलित नमूना है। इस महल में भी सरकारी संग्रहालय है। इसके नज़दीक ही पोस्ट ऑफ़िस और रियाल्टो का पुल है। रियाल्टो वेनिस का व्यापार केंद्र है। ग्रामीनी, फोस्कारी तथा डोरियो का महल और सेंट मारिया का गिरजाघर भी देखने लायक इमारतें हैं। संध्या समय दो अट्टालिकाओं के बीच की सूनी गलियों में अधरों में अधर मिलाए जोड़े खड़े मिलते हैं और कहीं कहीं ग्रैंड कैनाल के अंतस्थल को चूमती हुई महलों की सीढ़ियों पर एक युवक की गोद में शांत पड़ी हुई युवती पर आँखें झट दौड़ जाती। ग्रैंड कनाल का चक्कर लगाकर हम रात में होटल लौट आए।
वेनिस गिरजाघरों से भरा है। इनमें Saint Zaccaria, Saint Ferrari, Saint Pola, Saint Maria, Saint Rocco, della Salute तथा स्टीफान के नाम विशेष उल्लेखनीय हैं। इन गिरजाघरों में इटालियन कला के उत्कृष्ट नमूने देखने को मिलते हैं। हर गिरजाघर में एक इतिहास छिपा है और ये धर्म मंदिर ही नहीं, कला तीर्थ भी हैं। आर्सेनल में आजकल जहाजी चीज़ों का संग्रहालय है। बुरानो द्वीप एड्रियाटिक समुद्र का मछली मारने का एक बड़ा केंद्र है। ट्रोनीलो द्वीप, जो एक समय यहाँ के आर्थिक, राजनीतिक तथा सैनिक जीवन का केंद्र था, आज इतिहास का एक बिंदु बनकर खड़ा है। छठी शताब्दी में बने हुए इसके सेंट असुंटा तथा सेंट फोस्को के गिरजाघर देखने योग्य हैं। दो दिन बाद वेनिस को निरख परख कर जब मैं Gondola में बैठकर स्टेशन की ओर बढ़ा तो सामने के विशाल जलमार्ग तथा सैन मार्को के तट पर खड़ी विशाल अट्टालिकाओं को देखकर मेरे कंठ से बरबस फूट पड़ी लॉर्ड बायरन की वेनिस पर लिखी गई वे पंक्तियाँ, जिन्हें एक बार दोहराने से ही वेनिस का सच्चा रूप आँखों के सामने एक बारगी खड़ा हो जाता है। She looks a sea Cybele fresh from ocean, rising with her tiara of proud towers, at airy distance with majestic motion, a ruler of the waters and their powers. इस पॉडकास्ट को सुनने के लिए आपका धन्यवाद। हम आशा करते हैं कि हमारी यह प्रस्तुति आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अन्य पॉडकास्ट्स, वीडियो इंटरव्यूज़ आदि के लिए Nayi Dhara को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फॉलो करें। जल्द ही आपसे फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।